Hey guys welcome back to my channel Green Realm. तो फाइनली गाइस मुझे टाइम मिल चुका है कि मैं अपने यूट्यूब चैनल पर वापस से एक्टिव हो जाऊँ, क्योंकि जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा प्लूमेरिया चंपा का प्लांट है, जो बहुत अच्छे से अभी प्लांट चल रहा है इतनी तेज़ धूप में भी। बट अभी हुआ क्या है कि इसकी जो पॉट है वो बहुत छोटा है, 8 इंच का है, और कुछ दिन पहले यहाँ पर तूफ़ान आया था, उसी के दौरान यह प्लांट गिर चुका था, जिससे कि देख सकते हैं इसके पत्ते भी टूट गए कुछ और इसके पॉट भी टूट टूट रखा है। तो इसकी रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी क्योंकि इसमें पानी डालने के टाइम पानी पूरा बह जाता है और थोड़ा सा भी पानी इसमें रह नहीं पाता, तो रिपोर्टिंग करनी ज़रूरी है। तो चलिए आज इसी के बारे में होगा हमारा पूरा वीडियो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करना, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। तो ये रहा हमारा कंटेनर जिसमें रिपोर्ट करने वाला हूँ मैं अपना चंपा प्लांट। तो एक्चुअली इस कंटेनर में मैं पिछले 1 साल से अपने गार्डन का वेस्ट डाला करता था, जो आज देख सकते हैं बहुत अच्छा खाद बन चुका है, आ, बिल्कुल हमारे गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट की तरह, जिसे मैं यूज करने वाला हूँ अपने पॉटिंग मिक्स में। तो चलिए रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ मैंने लिया हुआ है 4 हिस्से में अपने पॉटिंग मीडिया, जो सारे इक्वली पार्ट में है। तो चलिए दिखाता हूँ कि कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले हमारे पास है गार्डन सॉइल, और उसके बाद है धान की भूसी का अल्टरनेटिव, और उसके बाद है हमारे ये होममेड खाद, और ये हमारा कोकोपीट। और इसके साथ बात की जाए जो केमिकल फर्टिलाइज़र है, तो उसके साथ मैंने लिया है ये हमारा इप्सम सॉल्ट, जिसे मैं अच्छे से स्प्रेड कर दूंगा, जो लगभग 2 चम्मच के बराबर है। नेक्स्ट है हमारा हॉर्न मिल, जो 2 चम्मच के बराबर होगा लगभग। और फिर हमने लिया है नीम खली, जो 2 चम्मच के बराबर ही होगा। और उसके बाद हमने लिया है बोन मिल, जो 2 चम्मच के बराबर होगा। और उसके नेक्स्ट लिया है हमने अपना कुछ डीएपी के ग्रैनुअल्स, जो हमारे प्लांट के ओवरऑल ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। तो चलिए अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर अपने पॉटिंग मीडिया को हम अपने प्लांटर में फिल करेंगे और हाफ फिल करेंगे ताकि हमारा प्लांट अच्छे से बाद में बैठ सके। तो पहले सबसे पहले हम इसके पॉट उतार लेंगे पुराने वाले। तो देख सकते हैं बहुत ईजिली आ जाता है बाहर रूट बाउंड होने पर। तो इसके रूट्स जो है एक्स्ट्रा है, तो उनको पहले हमें रिमूव करना होगा, तभी ये अच्छे से कंटेनर में ग्रोथ ले पाएगा। तो सबसे पहले नीचे से हम इसकी रूट्स रिमूव करेंगे, फिर साइड साइड से भी एक्स्ट्रा जो रूट्स होंगे उनको हम रिमूव कर लेंगे किसी भी टूल के मदद से। तो देख सकते हैं जैसे कि आ, मैंने सारे रूट्स एक्स्ट्रा रिमूव कर दिए और जो इसके मेन रूट्स है उनको मैंने वैसे ही रहने दिया है ताकि अच्छे से हमारा प्लांट चल पाए बाद में रिपोर्टिंग के बाद। वरना कई बार होता है हमारा प्लांट सूखने लग जाता है क्योंकि ज़्यादा एक्स्ट्रा रूट्स हटने के वजह से भी हो सकता है। तो देख सकते हैं अभी इसको हम बिठा कर दिखाएँगे अपने प्लांटर में। तो देख सकते हैं हमारा कंटेनर में अच्छे से बैठ चुका है हमारा प्लांट। तो चले अभी पूरे ऊपर से मिट्टी फिल कर लेंगे अपने कंटेनर में, ताकि कहीं किसी बीच में एयर गैप्स ना रहे हमारे कंटेनर में, जिससे हमारा प्लांट डाई कर जाए या कुछ भी ऐसे प्रॉब्लम आए बाद में। तो अच्छे से फिल कर लेंगे और ऊपर से एक बार टैप करके देख लेंगे कि हमारा पूरा मिट्टी फिल हो चुका है या नहीं। तो चलिए अभी हमारा प्लांट रेडी है, बस इसमें वाटरिंग करनी है। तो देख सकते हैं रिपोर्टिंग के बाद हमारा प्लांट कितना अच्छा दिख रहा है। तो चलिए अभी फाइनल स्टेप की बारी है। तो अभी इसमें हम अच्छे से वाटरिंग कर देंगे, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम वाटरिंग कर रहे हैं, इसलिए हम अपने प्लांट में थ्रू लीफ वाटर करेंगे, ताकि पूरा प्लांट ऑब्जर्व कर पाए हमारा वाटर और अच्छे से एक्स्ट्रा वाटर जो होगा ड्रेन हो जाएगा नीचे से। तो चलिए अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करना हमारा वीडियो, और साथ ही में हमारे चैनल पर अगर न्यू है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिए। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।